नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों कल Afghanistan ने कमाल कर दिया और साथ में हमारी फैंटेसी टीम ने भी। वो दोनों प्लेयर जो Afghanistan के टॉप स्कोरर थे वो हमारी टीम में मौजूद थे और उन्होंने हमें वन साइडेड विन कराया। अब इस मैच के अंदर भी हमें कुछ ऐसा ही करना है। अब पाकिस्तान ने कल फाइनली Afghanistan को हरा के फिर से एक बार वर्ल्ड कप को जीत लिया है और अब इस मैच के अंदर Afghanistan की तरफ से कौन-कौन से प्लेयर है जो आपको परफॉर्मेंस करके देंगे उनके बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि ग्राउंड भी अब बदल चुका है और ग्राउंड बदला है तो बहुत सारी कंडीशंस जो है वो चेंज हो जाती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर ध्यान से देख लेना कि किन किन प्लेयर्स को टीम में रखना है और Afghanistan क्या फिर से कमाल करने वाली है, ये सब कुछ जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले Fantasy Talent HuB चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अभी कुछ दिन बाद से एशिया कप है और एशिया कप की जबरदस्त इंफॉर्मेशन और प्रेडिक्शन अगर चाहिए तो Fantasy Talent HuB चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना और साथ में Telegram को ज्वाइन जरूर कर लेना, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। क्योंकि फाइनल टीम अभी जो हम टीम बना रहे हैं वो पिछला मैच और रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग होती है, लेकिन टॉस के बाद जो टीम आती है वो पिच और साथ में दोस्तों टॉस की कंडीशन के अकॉर्डिंग टीम होती है। तो वो चीज मैं आपको Telegram पे देता हूं, तो जिसके लिए आपको Telegram को ज्वाइन करना पड़ेगा। यहां से आप ग्रैंड लीग की टीम आसानी से तैयार कर लेंगे, लेकिन स्मॉल लीग के लिए Telegram जरूरी है। तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ज्वाइन कर लेना। अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में जो कि बदल चुका है। और दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ज्यादा से ज्यादा लाइक करना। और बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने हमारे 2,83,000 सब्सक्राइबर्स को कंप्लीट कर दिया है। बस मात्र 17,000 पीछे, मात्र 17,000। अगर आप नए हो तो कर लीजिएगा। तो मैच होगा आर प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में, और इस मैदान के ऊपर जो अभी तक मैचेस खेले गए हैं वो हैं 128। पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 74 मैचेस को विन किया है। दो रीजन होते हैं जब पहले बैटिंग करने वाली टीम मैच को विन करती है। एक बार तो ये कि इतना बड़ा स्कोर बन जाए कि दोस्तों उसे चेस करना मुश्किल हो जाए। तो यहां अगर हम देखें तो 300 से ऊपर का स्कोर 21 बार बना है, लेकिन इस मैदान का नॉर्मली जो स्कोर है दोस्तों वो है 200 से लेकर 250 के बीच में। तो अगर नॉर्मल स्कोर है यहाँ पे 250 से ज्यादा स्कोर बन नहीं रहा है, लेकिन उसके बाद भी पहले बैटिंग करने वाली टीम मैच को विन कर रही है, तो इसके पीछे दूसरा रीजन है वो ये कि जैसे जैसे मैच आगे बढ़ रहा है पिच स्लो होती जाती है, और पिच स्लो होती है तो वहां पे बैटिंग करना मुश्किल होता है, गेंदबाजों को मदद मिलती है और खास तौर से स्पिनर्स को। तो ये कंडीशंस हैं जिसको आपको फॉलो करना है। अब ये चीज क्या वाकई में फॉलो हो रही है या फिर हम सिर्फ एक अनुमान लगा रहे हैं, तो वो मैं आपको यहां पर दिखाता हूं। आप देखिएगा इस मैदान के ऊपर आपको स्पिनर्स का रोल थोड़ा बेहतर नजर आएगा। 8 विकेट लास्ट के कुछ मैचेस की हम बात कर रहे हैं, 11 विकेट स्पिनर्स के खाते में। यहां पे स्पिनर्स ने तो धमाल कर दिया था और यहां पर भी स्पिनर्स के खाते में 6 विकेट थे। तो अगर सिमिलर कंडीशन हमें देखने मिलती है, वैसे तो दोस्तों बिल्कुल फ्रेश विकेट आपको देखने मिलेगा, लेकिन हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि जो ये ग्राउंड है इसका जो पुराना रिकॉर्ड है वो ये कहता है कि स्पिनर्स को टीम में पिक करो, तो स्पिनर्स आपके लिए यहाँ पे जरूरी हो सकते हैं। अभी तक जो काम फास्ट बॉलर्स करके दे रहे थे, अब वो काम थोड़ा स्पिनर्स आपको ज्यादा बेहतर करके देंगे। तो स्पिनर्स पे हमें थोड़ा फोकस करना पड़ेगा।
और बाकी पिच रिपोर्ट जो आती है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता दूंगा कि आप क्या कर सकते हैं। तो हाल फिलहाल में ये कंडीशन है। अब स्कोर करने वाले प्लेयर यहाँ पे आठ नंबर, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे पाँच और यहाँ पे छः। तो बहुत हद तक मिडिल ऑर्डर ने स्कोर किया है। सेकंड इनिंग में छः, दो, पाँच और एक। तो सेकंड इनिंग में कोई कंसिस्टेंसी नहीं है। पहली पारी में हम फिर भी ये कह सकते हैं कि भैया मिडिल ऑर्डर के प्लेयर आपको ज़्यादा बढ़िया करके दे रहे हैं जब आराम से खेलने का मौका है। अब इसके आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं दोस्तों अब हम दोनों टीम्स की हेड टू हेड मैचेस के बारे में। लास्ट दोनों मैचेस जीते जरूर पाकिस्तान ने है। इस मैच में तो चलो पाकिस्तान वन साइडेड हो गया था, लेकिन यहां पे तो बड़ा ही कमाल हुआ था। Afghanistan ने बनाए 300 रन और पाकिस्तान 302 किए, 9 विकेट, मतलब सिर्फ एक विकेट के साथ में उसने इस मैच को विन किया। लेकिन मैं इस मैच में जीत Afghanistan की ही मानूंगा, क्योंकि जिस तरीके से दोस्तों वो प्रोग्रेस कर रही है, मजा आ रहा है Afghanistan को देखने में। जब एक टाइम इंडिया स्टार्ट कर रही थी, ऐसे जीतना शुरुआत किया था इंडियन, तब की दोस्तों वो बात है। अब यहाँ पे देखें, गुरबाज एक सौ इक्यावन, जादरान ने 80 किया था। मैंने लास्ट मैच में क्लियर कट आप लोगों से कहा था कि दोस्तों जो जादरान है ये स्कोर करता है, और गुरबाज हमारे जीएल के कैप्टन थे। अगर आप लोगों ने नहीं जाकर देखा हो तो पिछला वीडियो जाकर देखना, हमने जीएल में किसको कैप्टन आपको प्रोवाइड किया था। नबी ने ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन रन के साथ में दो विकेट किए थे। फजल हक फारूकी तो अच्छे गेंदबाज है। यहाँ से फखर इमाम उल हक ये अच्छा प्लेयर है, मैं आपसे पहले मैच से बता रहा हूँ। बाबर आजम ने 53 किया था, शादाब खान और शाहीन शाह अफरीदी है। तो यहाँ पे तो दोस्तों इमाम उल हक ने ही स्कोर किया। इफ्तिकार अहमद, शादाब खान, हैरिस रऊफ और शाहीन अफरीदी का नाम आपको देखने मिलता है। तो गेंदबाजी में मुजीब, नबी और राशिद खान, इन्होंने परफॉर्मेंस करके दिया था अपने लास्ट मैच के अंदर। अब हम दोस्तों बात करें अगर दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन की, तो यहाँ Afghanistan की टीम में तो शायद ही कोई बदलाव हो, लेकिन अगर कोई चेंज होगा तो वो होगा पाकिस्तान की टीम में। पाकिस्तान की टीम चूंकि अब सीरीज को विन कर चुकी है, तो यहाँ कुछ एक्सपेरिमेंट्स आपको देखने मिलेंगे, जो कि मैं आपको टॉस के टाइम पे Telegram पे बता दूंगा कि जो नया खिलाड़ी खेल रहा है उसका रिकॉर्ड क्या है और क्या उसे पिक करना है या नहीं करना है। तो जहां तक मुझे लगता है कि शाहीन अफरीदी को रेस्ट दिया जा सकता है या फिर हैरिस रऊफ को, तो इन दोनों में से कोई एक रेस्ट करेगा, ये बिल्कुल आप तय मान सकते हैं। बाकी इसके अलावा एक बैटिंग सेक्शन में भी आपको एक आध एक चेंज देखने मिल जाएगा। अब यहां दोनों टीम्स के रिकॉर्ड की चर्चा करते हैं। दोस्तों यहां तक की चीजें क्लियर हैं तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताओ कि कैसा लगा, अगर कुछ दिक्कत है तो वो भी बता सकते हो। तो दोस्तों Afghanistan का इस मैदान पर वेन्यू रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इस मैदान पर इन्होंने पहले कभी मैच नहीं खेला है। और अब जो पहला नाम है इब्राहिम जादरान का है। इस बंदे के बारे में दोस्तों मैं पहले भी कई बार कह चुका हूं कि ये टेक्निकली बहुत बढ़िया प्लेयर है। वनडे के लिए तो वाकई में बहुत अच्छा प्लेयर है। टी ट्वेंटी के लिए अच्छा हो ना हो, टेस्ट के लिए जैसा हो, लेकिन वनडे के हिसाब का ये प्लेयर है, प्रॉपर वनडे मटेरियल है। इसको दिक्कत आती है सिर्फ लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजी से, मतलब शाहीन अफरीदी से। अगर शाहीन अफरीदी को ये प्रॉपर तरीके से खेल जाता है तो ये आपको 90% मैचेस में स्कोर करके देगा। मतलब जब भी लेफ्ट आर्म मीडियम इनके सामने आता है, अगर उस लेफ्ट आर्म मीडियम को सर्वाइव कर जाए तो फिर ये स्कोर करके देगा, ये बिल्कुल तय है।
अब आप रिकॉर्ड देखें इसका, 50 का एवरेज पहले, सेकंड इनिंग में 80 का एवरेज है, पहले बैटिंग करते हुए तीन पचास है, सेकंड बैटिंग पहले बैटिंग करते हुए तीन शतक है, सेकंड बैटिंग करते हुए एक शतक आपको देखने मिल जाता है। ये खिलाड़ी कंफर्म है, चाहे जैसी कंडीशन हो, ये प्लेयर आपके लिए कंफर्म है। नंबर दो पर आपको जो मिलते हैं दोस्तों वो गुरबाज हैं। गुरबाज थोड़ा मिस और हिट वाला प्लेयर है और स्पेशली पहले बैटिंग में ज्यादा बढ़िया करता है। अगर हम यहाँ पे देखें दो पचास चार शतक जो लगाए हैं वो पहले बैटिंग करते हुए हैं, सेकंड बैटिंग करते हुए जीरो पचास और एक शतक हमको देखने मिलता है। तो अगर सेकंड बैटिंग कर रहे हैं तो थोड़ा सा स्ट्रगल आपको देखने मिलेगा, इनको दिक्कत होती है ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी से, बाकी इन्हें कोई परेशान करता नहीं है, फास्ट बॉलिंग से दिक्कत नहीं है। तो कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि जो गुरबाज हैं ये आपके ग्रैंड लीग वाले प्लेयर हैं, स्मॉल लीग वाले प्लेयर ऐसे हैं दोस्तों। वैसे तो आप इनको पिक कर सकते हो, कुछ कंडीशंस रहती हैं क्योंकि अभी हमारे पास में कोई दूसरा बेटर ऑप्शन भी नहीं है, तो गुरबाज ठीक है। लेकिन लेकिन दोस्तों ये जो प्लेयर है ये हमेशा मिस और हिट वाला प्लेयर है, ध्यान रखिएगा। या तो दस पंद्रह रन, बीस रन ज़्यादा से ज़्यादा, या फिर पचास सत्तर अस्सी के समथिंग स्कोर मिलेगा। फिर इसके बाद दोस्तों नंबर तीन पर जो प्लेयर है वो है रियाज हसन। रियाज हसन तीन पारी में 86 का स्कोर किया, 29 का एवरेज है, एक बार 50 से ऊपर का स्कोर इसके खाते में है। हाल फिलहाल में खिलाड़ी नया है तो हम थोड़ा छोड़ के ही चलेंगे, हो सकता है कि इस मैच के अंदर आपको रहमत शाह दोबारा से खेलते हुए नजर आ जाए। फिर इसके बाद दोस्तों नंबर चार पे हसमतुल्लाह शाहिदी। हसमतुल्लाह शाहिदी की अगर बात करें तो पाकिस्तान के सामने चार पारी में 112 का स्कोर किया है। और दोस्तों ये खिलाड़ी आपको स्कोर करके देगा जब जब लगभग पूरी टीम कुछ ज़्यादा बेहतर ना कर रही है, क्योंकि ये स्लो खेलकर स्कोर करने वाला प्लेयर है। लास्ट मैच की कंडीशन क्या थी कि भाई टीम स्कोर बहुत तेजी से चल रहा था, ये उस तेजी के साथ में उस स्कोर को कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं, ये तय बात है कि थोड़ा स्लो ज़रूर खेलते हैं लेकिन टेक्निकली बढ़िया प्लेयर है। लेकिन अगर आप देखें तो इनके खाते में आपको शतक देखने नहीं मिलता है। तो हाल फिलहाल की स्थिति में ये सिर्फ जीएल में तब रखने के लिए ठीक है जब आपको लग रहा है कि टॉप ऑर्डर काम का नहीं है, टॉप ऑर्डर को टीम में नहीं रखना है, तब आप मिडिल ऑर्डर में हसमतुल्लाह शाहिदी को जगह दे सकते हैं। वैसे जो इस मैदान की कंडीशन बता रही है कि मिडिल ऑर्डर ने स्कोर किया है, तो आप जीएल में कुछ टीमों में, दो या तीन टीमों में एज अ प्लेयर रख लीजिएगा। और पहले बैटिंग करते हुए तीस, सेकंड बैटिंग करते हुए तैंतीस का एवरेज है। फिर इसके बाद दोस्तों नंबर पांच पर आपको मिलते हैं नबी, जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग आपको दोनों देते हैं। हालांकि बैटिंग में आपको बहुत बड़ा स्कोर नहीं मिलेगा, लेकिन गेंदबाजी जो बेहतर कर रहे हैं, उन्नीस पारी में चौबीस विकेट निकाल चुके हैं। और चूंकि ये जो मैदान है यहाँ पर हमने ये देखा है कि स्पिनर्स ने थोड़ा ज़्यादा बढ़िया पहले किया हुआ है, तो हम नबी को तो टीम में कंफर्म रखने वाले हैं। वाइस कैप्टनसी की चॉइस में भी है, क्योंकि पच्चीस रन तो बनाते हैं, साथ में अगर एक या दो विकेट निकालें तो वो बेनिफिट है। पिछले दोनों मैचेस में गेंदबाजी बढ़िया रही है, तो हाल फिलहाल की स्थिति में ठीक है। अब इनको समस्या किससे है? इनको दिक्कत है फास्ट बॉलिंग से, और पिछले दोनों मैचेस में फास्ट बॉलर ने ही इनको आउट किया है। तो यहाँ पे हैरिस रऊफ और नसीम शाह दो इस तरह के गेंदबाज आपको देखने मिलते हैं। फिर इसके बाद इकराम अली खिल, दोस्तों एवरेज प्लेयर है, दो बार पचास कर चुके हैं, पहले बैटिंग करते हुए अठारह का एवरेज है, सेकंड बैटिंग करते हुए बत्तीस का एवरेज है। पिछले मैच में चार रनों पर आउट हुए।
नॉर्मली इनको दिक्कत होती है ऑफ ब्रेक गेंदबाजी से, जो कि आपको देखने मिलती है कि लेफ्ट हैंड बैट्समैन को परेशान भी करते हैं। तो कुल मिलाकर अभी ये कहना है कि आप इस खिलाड़ी को छोड़ दीजिएगा, रखने की आवश्यकता नहीं है। और अब हम आते हैं नंबर सात पर, शहीदुल्लाह कमाल। शहीदुल्लाह कमाल का भी रिप्लेसमेंट हुआ था दोस्तों, इनको टीम में रखा गया था नजीबुल्लाह ज़ादरान की जगह पे। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर लेते हैं। ओडीआई कैरियर दो पारी में दो रन है और गेंदबाजी में एक पारी में जीरो विकेट इनके खाते में है। एक ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज की यहाँ पे एडिंग कह सकते हैं आप। और फिर है इसके बाद राशिद खान। अब राशिद खान ने पिछले दो मैचेस में उतना कुछ खास नहीं किया है, लेकिन अब ये जो ग्राउंड है ये मदद कर सकता है स्पिन को। अब जो लोग राशिद खान को कैप्टन वाइस कैप्टनसी से दूर करके बैठे हैं वहां थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब आपकी जीएल में कैप्टन का काम राशिद खान कर सकते हैं, क्योंकि पिच उस तरीके का पहले खेल चुकी है और अगर वही पिच दोबारा से खेलती है तो ये मान लीजिएगा कि राशिद खान के तीन से चार विकेट, चार विकेट मतलब जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टनसी का काम। तो ये मान आप सकते हैं कि इस खिलाड़ी को आपको टीम में तो रखना ही है, साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इसके बाद दोस्तों फजल हक फारूकी हैं, लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजी, तीन विकेट यहाँ, एक विकेट आपको यहाँ देखने मिलता है। ये बंदा विकेट टेकर है, चाहे जैसी भी सिचुएशन हो ये विकेट निकालता है। तो Fazal Haq Farooqi always a better choice. आप देखेंगे आठ पारी में बारह विकेट यहाँ है, दस पारी में उन्नीस विकेट आपको यहाँ पर देखने मिल जाते हैं। तो फजल हक फारूकी को टीम में हमेशा आप रख सकते हैं। फिर है इसके बाद मुजीबुर रहमान, तेईस पारी में छब्बीस विकेट है और पहले गेंदबाजी करते हुए ग्यारह है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए पंद्रह विकेट है। अब चूंकि दोस्तों यहाँ मैंने एक चीज़ देखी है डिफरेंस, वनडे में जो बॉल इस्तेमाल होती है वो थोड़ी अलग बॉल होती है, तो वहाँ आपको इनसे थोड़ा ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस मिल रहा है क्योंकि वो गेंद ज़्यादा लंबे समय तक स्विंग कर सकती है, तो उसका फ़ायदा भी इनको मिला है। चूँकि अब दोस्तों आप कहेंगे कि स्पिन गेंदबाज का स्विंग से क्या मतलब है, नॉर्मली आप इनको देखते हैं कि स्टार्टिंग में नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करते हैं तो वहाँ पर हवा में थोड़ा सा मूवमेंट इनको मिलता है जिसका फ़ायदा इनको रहता है। तो ये जो खिलाड़ी है अभी अगर स्पिन ट्रैक होता है तो और बेनिफिट के चांसेस बढ़ जाएंगे। बाकी मैं Telegram पे बताऊंगा आपको कि पिच स्पिन लायक है या नहीं है, जैसे ही मुझे अपडेट मिलेगा मैं बता दूंगा। और इसके बाद दोस्तों अब्दुल रहमान है, ज़्यादा कुछ खास किया नहीं, तीन पारी एक विकेट इनके खाते में दर्ज है। अब हम बात करेंगे पाकिस्तान के बारे में। तो पाकिस्तान का वेन्यू रिकॉर्ड नहीं है और हम सीधे चलते हैं यहाँ पर आपको लेके इमाम उल हक पे। नो डाउट ये खिलाड़ी सबसे बढ़िया। जब पहला मैच था तब भी मैंने आपसे कहा था कि इस बंदे का सिलेक्शन परसेंटेज मात्र 28 है, लेकिन ये खिलाड़ी कैप्टन के लायक है, वाइस कैप्टन के लायक है। और पहले मैच में भी स्कोर किया था, फिर दूसरे मैच में तो स्वाभाविक सी बात है कि जब पहले में 50 बना दिया है तो दूसरे में लोगों ने भर के रख लिया था। अब तीसरे मैच है तो अब तो सिलेक्शन परसेंटेज 90 पे आ चुका है, तो टीम में तो रख लीजिएगा, बाकी जीएल में अब ड्रॉप करना एक बड़ा मूव हो जाएगा, मतलब रिस्क वाला मूव है लेकिन बड़ा मूव है। तो इमाम उल हक जो कि ऑलरेडी दो मैचेस में स्कोर कर चुके हैं, आप इनको जीएल में कुछ ज़्यादा टीमों में छोड़ के चलना, क्योंकि हमें रिस्क उठाना पड़ेगा अगर आप जीएल खेलते हो तो।
तो ऐसा खिलाड़ी जिस पे लोग ज़्यादा ट्रस्ट कर रहे हैं वही खिलाड़ी छोड़ने के लिए बड़ा रिस्क मूव, रिस्की मूव होता है। हालांकि खिलाड़ी बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं है कि फ्लॉप होने के चांसेस ज़्यादा हैं। फ्लॉप होने के सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट चांसेस हैं, 95% चांसेस है कि स्कोर करेगा, क्योंकि आप देखें 21 पारी में 11 तो 50 है और दो शतक आपको देखने मिलते हैं, मतलब टोटल 13 इनिंग्स खेली है बड़ी, और सिर्फ 8 इनिंग्स ऐसी गई हैं जब या तो 50 नहीं बना पाए या फिर आप 100 नहीं बना पाए। तो ऐसा नहीं कि 50 नहीं बनाया तो 0 पर ही आउट हुए थे, 25 बनाया, 40 बनाया, 32 बनाया, वैसा कुछ स्कोर था। पहले बैटिंग करते हुए 6.50 है, सेकंड बैटिंग करते हुए 7.50 है, आउट कर सकता है तो ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज जो कि इन्हें परेशान करता है, और पिछले दो मैचेस में ऑफ ब्रेक मतलब मुजीबुर रहमान ने आउट किया है, तो चांसेस अच्छे हैं मुजीबुर रहमान और नबी के पास में। इसके बाद दोस्तों फ़खर ज़मान है, पिछले दो मैचेस में तो खास नहीं किया है। अब बस यही वो चीज़ है जो आप डिफरेंट कर सकते हैं कि भाई इमाम उल हक को छोड़कर इस बार फ़खर ज़मान पर रिस्क उठाएं जीएल के लिए। ग्रैंड लीग की हम बात कर रहे हैं, स्मॉल लीग में तो हम इमाम उल हक को ही टीम में रखने वाले हैं। और पहले बैटिंग करते हुए दोस्तों आप देखेंगे इनके खाते में तीन शतक हैं, सेकंड बैटिंग करते हुए भी तीन शतक है, और फजल हक फारूकी दो बार आउट कर चुके हैं। इसके अलावा मुजीबुर रहमान भी इनको दो बार आउट कर चुके हैं। और रही बात दोस्तों परफॉर्मेंस की, तो बैटिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहता है इनका, नॉर्मली बढ़िया खेलते हैं। अब यहाँ पर रिस्क लेने वाली बात है, बाकी इससे ज़्यादा कुछ नहीं। नंबर तीन पे है बाबर आजम, और बाबर आजम का रिकॉर्ड तो देखेंगे पाँच और दो सात, छः और चार दस, टोटल मिलाकर सोलह सत्रह बड़ी इनिंग्स इन्होंने खेली हुई हैं पच्चीस पारी के अंदर। और दोस्तों आप देख रहे होंगे कि इमाम उल हक ने भी आ, सिर्फ आठ पारियों में बड़ा स्कोर नहीं किया। सेम कंडीशन बाबर आजम की भी है, इन्होंने भी सिर्फ आठ पारी में बड़ा स्कोर नहीं किया है, बाकी इन्होंने अच्छा खेला है। लेफ्ट आर्म मीडियम बाईस का एवरेज है, फजल हक फारूकी के पास में ये मौका है कि भैया बंदे को आउट करके रखें। अब इसके बाद है दोस्तों मोहम्मद रिजवान। मोहम्मद रिजवान टी ट्वेंटी के अच्छे प्लेयर है वनडे के मुकाबले। अगर आप रिकॉर्ड भी चेक करोगे तो तेईस पारी में सिर्फ छह ही बार पचास से ऊपर का स्कोर किया है। तो रिजवान को आप जो टी ट्वेंटी में देखते हैं वैसा ही आप यहां पर मत आंकिएगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने गुरबाज का रिकॉर्ड देखा होगा पीछे तो वो इससे ज्यादा बेहतर है, इससे ज्यादा बेहतर रिकॉर्ड है। बस हम ये कह सकते हैं कि रिजवान थोड़े ठीक प्लेयर है और गुरबाज मिस और हिट वाले प्लेयर है, उन पर आप उतना ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा ट्रस्टेबल प्लेयर है। बाकी कंडीशन ये कहती है कि अगर पहले बैटिंग कर रहे हैं तो रखने में फ़ायदा है, सेकंड बैटिंग में उतना फ़ायदा है नहीं, क्योंकि रिकॉर्ड में आप देखेंगे चार बार पचास तो सेकंड इनिंग में ही किया है। और जो आप ये एवरेज देख रहे हैं, एवरेज तो दोस्तों ऐसा है कि ज़्यादातर मैचेस में not out रहने की वजह से भी एवरेज ऊपर चला जाता है, क्योंकि इनका बैटिंग डाउन थोड़ा नीचे भी है। फिर इसके बाद दोस्तों नंबर पांच पर आपको मिलते हैं अगा सलमान, दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे, छोड़िएगा।
40 का एवरेज है, 12 पारी में तीन बार 50 किया है। थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं जिसमें तीन विकेट इन्होंने निकाले हैं। लेग ब्रेक इनकी बड़ी समस्या है, सामने वाली टीम में लेग ब्रेक के नाम पे क्वालिटी लेग ब्रेक है राशिद खान, तो दोस्तों वो तो फिर यहाँ पर आपको बात करने की जरूरत ही नहीं है। फिर इसके बाद दोस्तों इफ्तिकार अहमद है। इफ्तिकार अहमद का बैटिंग एवरेज पहले में 26 है, दूसरे में 48 जरूर है, लेकिन 50 सिर्फ एक किया है। गेंदबाजी भी पार्ट टाइम है जिसमें 10 पारी में 8 विकेट इन्होंने निकाले हैं। ऑफ ब्रेक गेंदबाजी इनको परेशान करती है, 20 का एवरेज है ऑफ ब्रेक के सामने। और रही बात दोस्तों यहाँ पे तो मुजीबुर रहमान आपको देखने मिलते हैं जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं, साथ में मोहम्मद नबी भी ऑफ ब्रेक ही करते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों शादाब खान है। शादाब खान तो दोस्तों वाइस कैप्टनसी के लिए हमेशा अच्छी चॉइस है, क्योंकि आप इनसे बैट से 90 परसेंट मैचेस में स्कोर ले सकते हो। 25 30 40 रन इनके लिए बड़ी बात नहीं है। बस प्लस पॉइंट कहाँ है कि अगर ये गेंदबाजी में दो से तीन विकेट निकाल दें तो जीएल के अंदर, ग्रैंड लीग के अंदर आपके लिए कैप्टन का काम कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों उसामा मीर है। उसामा मीर का दोस्तों इस्तेमाल करना ही गलत है मेरे नज़रिए में, क्योंकि अगर आप सामने वाली टीम की बात करें तो स्पिन से उन्हें उतनी दिक्कत नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिस वो किसके सामने कर रहे हैं, राशिद खान के सामने, नूर अहमद के सामने, मुजीबुर रहमान और मोहम्मद नबी, चार क्वालिटी स्पिनर्स उनके पास में मौजूद है। तो अधिकतर प्लेयर स्पिन को बढ़िया खेलते हैं। तो उसामा मीर से ज़्यादा से ज़्यादा एक विकेट, अगर ज़्यादा ही दिन खराब हो अफगानिस्तान को तो एक अलग बात है। फिर इसके बाद में दोस्तों लास्ट के जो तीन प्लेयर हैं वो तीनों बढ़िया हैं, जैसे शाहीन अफरीदी, ये आप देखेंगे दोनों मैचेस में दो दो विकेट है, 19 में 34 विकेट मिलता है, पहले गेंदबाजी करते हुए 19 है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए 15 विकेट है। नसीम शाह ये एक विकेट वाले ही प्लेयर हैं, 10 पारी में 25 जरूर हैं। हालांकि दोस्तों कुछ मैचेस छोटी टीम्स के खिलाफ हैं, नहीं तो ये एक विकेट वाले ही प्लेयर हैं। और इसके बाद हैरिस रऊफ हैं, लास्ट मैच में बहुत ज़्यादा धुनाई हो गई, बाकी 24 पारी में 44 विकेट इनके खाते में है। डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं, उसका बेनिफिट मिल सकता है और हरीश रऊफ टीम में रखने लायक हैं। अब जो टीम कॉम्बिनेशन है वो हम जरा देख लेते हैं, और यहां तक की चीजें क्लियर हैं तो दोस्तों लाइक का बटन बाकायदा दबा दीजिएगा और अपने दोस्तों यारों में शेयर करो कि भैया ये बंदा है जो बताता है, अच्छे तरीके से समझाता है सही तरीके से। अब कैप्टन वाइस कैप्टन क्या है, आजम, उल हक और जादरान मेरे हमेशा रहेंगे। गुरबाज, नबी और शादाब खान को आप ऐड कर सकते हो। अब ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हो कि भैया फ़खर ज़मान को, जब आप इमाम उल हक को छोड़ो तो फ़खर ज़मान को ऐड करो और उस मैच में ही फ़खर ज़मान को कैप्टन बना दो, उस मतलब उस वाले कॉन्टेस्ट के लिए। अब टीम कॉम्बिनेशन क्या है, पहले तो जिन लोगों ने MyFab11 एप्लीकेशन को साइन अप नहीं किया है, लिंक जाओ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, Telegram के लिंक के जस्ट नीचे है, वहीं से क्लिक करके ज्वाइन कर लेना, कैश बोनस आपको मिल जाएगा, बढ़िया जबरदस्त ऑफर्स चल रहे हैं आप लोगों के लिए, उसका आप उपयोग कर लेना। और टीम क्या कहती है, गुरबाज और रिजवान दोनों है, उल हक और आजम है यहाँ पे जादरान के साथ में, शादाब खान, नबी, यहाँ पे नसीम, रऊफ और अफरीदी हैं और राशिद खान को टीम में रखा हुआ है। ऑब्लिक आप फजल हक फारूकी कर सकते हैं, फजल हक फारूकी भी बढ़िया गेंदबाज है, लेकिन चूंकि स्पिन ट्रैक हम देख रहे हैं तो मैं राशिद खान के साथ में जाना पसंद कर रहा हूँ। बाकी देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों ये वो पूरी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आप लोगों के सामने बेसिक की वैसी रख दी है, जैसा मुझे पता था सब कुछ। अब मिलता हूं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।